Welcome to INEXT exam. आज है 12 फरवरी 2023 और 12 फरवरी 2023 से current affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व यूनानी दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 11 फरवरी को विश्व यूनानी दिवस मनाया गया। तो उस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। हाकिम अजमल खान की जयंती के रूप में ये विश्व यूनानी दिवस मनाया जाता है। अब ये कौन थे हाकिम अजमल खान? तो ये एक प्रसिद्ध भारतीय यूनानी विद्वान थे। अब विश्व यूनानी दिवस, इस बार इसकी थीम क्या है? इस बार इसकी थीम है यूनानी मेडिसिन फॉर पब्लिक हेल्थ। क्या है? यूनानी मेडिसिन फॉर पब्लिक हेल्थ। अच्छा, अभी 1 फरवरी को भारतीय तट रक्षक दिवस मनाया गया। 2 फरवरी को विश्व आर्द्रभूमि दिवस मनाया गया। 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस, अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस और श्रीलंका का स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। इस बार श्रीलंका ने अपना 75वां स्वतंत्रता दिवस मनाया है। अच्छा, 7 फरवरी को सेफर इंटरनेट डे मनाया गया और 10 फरवरी को विश्व दलहन दिवस मनाया गया। तो फरवरी में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की प्रधानमंत्री नतालिया गवरिलिता ने इस्तीफा दिया है? तो नतालिया गवरिलिता ये मोल्डोवा की अभी तक प्रधानमंत्री थी, लेकिन अब इन्होंने प्रधानमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। अब मोल्डोवा, तो ये है मैप में मोल्डोवा। मोल्डोवा की कैपिटल क्या है? किशनाट। इसकी करेंसी क्या है? मोल्डोवन लेव। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? माया सैंडू। कौन है? माया सैंडू। और ये जो नतालिया गिरलिता थी, ये अभी तक मोल्डोवा की प्रधानमंत्री थी, लेकिन अब इन्होंने इस्तीफा दे दिया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने सफदरजंग अस्पताल में इंटीग्रेटिव मेडिसिन विभाग का उद्घाटन किया है? तो अभी सर्बानंद सोनोवाल ने दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल में इंटीग्रेटिव मेडिसिन विभाग का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। केंद्रीय बंदरगाह, नौवहन, जलमार्ग और आयुष मंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल। इन्होंने ही अभी सफदरजंग अस्पताल में इंटीग्रेटिव मेडिसिन विभाग का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने फॉर्मूला ए चैंपियनशिप को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है? तो फॉर्मूला ए चैंपियनशिप इसको केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। और ये जो फॉर्मूला ए चैंपियनशिप है ये कहाँ पे शुरू हुई है? ये हैदराबाद में हुई है। और ये पहली बार है जब फॉर्मूला ए चैंपियनशिप का उद्घाटन हैदराबाद में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा दो नई वंदे भारत ट्रेनों को हरी झंडी दिखाई है? तो अभी प्रधानमंत्री मोदी ने मुंबई में दो नई वंदे भारत ट्रेनों को हरी झंडी दिखाई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। और मुंबई में ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अरबी अकादमी परिसर का उद्घाटन किया है। अरबी अकादमी परिसर, इसका उद्घाटन मुंबई में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। अच्छा, अभी उत्तर प्रदेश के लखनऊ में ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का उद्घाटन भी प्रधानमंत्री मोदी ने किया। और मुंबई में अभी एक उत्सव मनाया गया था, उसके बारे में मैंने आपको बताया था, काला घोड़ा कला उत्सव, ये अभी मुंबई में मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बर्ट बछराज का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो बर्ट बछराज ये एक संगीतकार थे और अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये थे प्रसिद्ध अमेरिकी पॉप सिंगर बर्ट बछराज, इनका अभी निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की विश्व कप स्कीइंग पदक विजेता एलेना फांचिनी का निधन हुआ है? तो एलेना फांचिनी ये इटली की स्कीयर थी और अभी कैंसर की वजह से मात्र सैंतीस साल की उम्र में इनका निधन हुआ है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये थी एलेना फांचिनी, ये विश्व कप स्कीइंग पदक विजेता थी, अभी इनका निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने डिजिटल भुगतान उत्सव लॉन्च किया है? तो अभी केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने डिजिटल भुगतान उत्सव लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। हमारे प्रेजेंट टाइम पे रेलवे मंत्री भी हैं अश्विनी वैष्णव, ये केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी संचार मंत्री भी हैं। इन्होंने देश भर में डिजिटल भुगतान को बढ़ावा देने के लिए डिजिटल भुगतान उत्सव लॉन्च किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 कहाँ शुरू होगा? तो वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 ये अभी दुबई में शुरू होगा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है, दुबई में ये 13 फरवरी को शुरू होगा। और इसकी थीम क्या है? शेपिंग फ्यूचर गवर्नमेंट्स। क्या है? Shaping future governments. Next question है, हाल ही में मेटा ने जे ट्वेंटी अभियान के लिए किसके साथ साझेदारी की है? तो मेटा ने अभी जे ट्वेंटी अभियान के लिए ministry of electronics and information technology के साथ साझेदारी की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, ministry of electronics and information technology इसके साथ डिजिटल सुरक्षा अभियान के लिए मेटा ने साझेदारी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने फैमिली आईडी पोर्टल लॉन्च किया है? तो अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने फैमिली आईडी पोर्टल लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, फैमिली आईडी पोर्टल। इससे क्या होगा? इससे अब उत्तर प्रदेश में हर परिवार की एक यूनिक आईडी बनाई जाएगी और ऐसे परिवार जिनके पास राशन कार्ड नहीं है उनको अलग से राशन की व्यवस्था की जाएगी। तो ये है फैमिली आईडी पोर्टल, इसको अभी उत्तर प्रदेश में लॉन्च किया गया। अब उत्तर प्रदेश, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ, और लखनऊ है गोमती नदी किनारे स्थित। उत्तर प्रदेश की चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौंच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अच्छा, अभी 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस मनाया गया। उत्तर प्रदेश सरकार प्रकृति और पक्षी महोत्सव के सातवें संस्करण की मेजबानी करेगी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने लड़कियों के लिए आरोहिणी पहल प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू किया और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने बीएफएस वैश्विक संयुक्त वीजा आवेदन केंद्र का उद्घाटन किया। उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राजा राम मोहन रॉय 2023 पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो अभी ए बी के प्रसाद को राजा राम मोहन रॉय 2023 पुरस्कार प्रदान किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं ए वी के प्रसाद। पत्रकारिता के प्रति इनके योगदान के लिए इनको राजा राम मोहन रॉय 2023 पुरस्कार प्रदान किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी के पूर्व मुख्य डिजाइनर द्वारा किंग चार्ल्स तृतीय के आधिकारिक राज चिन्ह का खुलासा हुआ है? तो एप्पल के पूर्व मुख्य डिजाइनर हैं जॉनी इव, इनके द्वारा किंग चार्ल्स तृतीय के आधिकारिक राज चिन्ह का खुलासा हुआ है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है।
यह है किंग चार्ल्स तृतीय का आधिकारिक राज चिन्ह और इसका खुलासा एप्पल के पूर्व मुख्य डिजाइनर जॉनी इव के द्वारा किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने 500 नए विमान खरीदने के लिए एयरबस और बोइंग के साथ डील की है? तो अभी एयर इंडिया ने 500 नए विमान खरीदने के लिए एयरबस और बोइंग के साथ डील की। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब ये डील एयर इंडिया ने की है, तो एयर इंडिया की स्थापना कब हुई? 1932 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? नटराजन चंद्रशेखरन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सबसे तेज 450 विकेट लेने वाले दूसरे गेंदबाज कौन बने हैं? तो आर अश्विन अभी सबसे तेज 450 विकेट लेने वाले दूसरे गेंदबाज बने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आर अश्विन ने नवासी टेस्ट मैच में 450 विकेट लिए हैं और इनसे पहले 80 टेस्ट मैच में 450 विकेट मुथैया मुरलीधरन ले चुके हैं। तो ये दूसरे गेंदबाज बने हैं जिन्होंने सबसे तेज टेस्ट मैच में 450 विकेट लिए हैं। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में कहां भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट खुला है? तो अभी गुलमर्ग में भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट खुला, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में खेलो इंडिया विंटर गेम्स का तीसरा संस्करण कहां शुरू हुआ है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है, तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।
आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। INEXT EXAM always with you. Thanks for watching.